Audio Jungle.
Hello everyone, welcome to EDIFY. I Richard welcome you all once again to our YouTube channel. And आज के जो video हम लोग देखने वाले हैं that is we are starting a new topic that is surface area volume का ही है, लेकिन इस टॉपिक में हम लोग कोन कोन जो शेप है उसको हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं। नाउ कोन जैसे हम लोग शब्द को बोलते हैं तो बिल्कुल हमारे दिमाग में एक इमेज बन जाता है एक आइसक्रीम कोन का। वैसा ही जैसा बचपन में हम लोग सब आइसक्रीम या अभी भी हम लोग जब आइसक्रीम ख़रीदने जाते हैं तो वो जो कोन के शेप में आता है या उसका जो बेस रहता है जिसके ऊपर मैं आइसक्रीम को यानी कि कप जैसा शेप जिसके ऊपर मैं आइसक्रीम फिल किया जाता है, वो शेप के बारे में आज हम लोग स्टडी करने वाले हैं। तो कोन को जब हम लोग समझते हैं तो उसका अगर हम एक डायग्राम देखते हैं तो आप जैसे यहाँ देख सकते हैं डायग्राम एक रेक्टा एक ट्रायंगल जैसा होता है, लेकिन उसमें फ़र्क क्या होता है ट्रायंगल से। ट्रायंगल जब हम लोग बात करते हैं तो वो एक टू डायमेंशनल शेप में आ जाता है एंड कोन बोल सकते हैं कुछ हद तक उसी के जैसा मिलने वाला एक थ्री डायमेंशनल शेप हो जाता है। तो इन दोनों में डिफरेंस कहाँ आ जाती है? जो बेस लाइन आप यहाँ देख सकते हैं ट्रायंगल में वो एक सीधा सपाट एक हॉरिजॉन्टल लाइन रहता है, बट इन कोन, कोन में वो चीज़ एक सर्कल, एक सर्कल जो हमने शेप सीखा है वो उसका बेस बन जाता है। यानी कि आप अगर एक कैप देखेंगे, एक बर्थडे कैप में, तो उसका बेस अगर आप देखेंगे जिसको हम लोग पहनते हैं टोपी के जैसे, तो वो चीज़ जो नीचे का पार्ट होता है वो एक सर्कल होता है एक्चुअली में। तो बेस हम लोग कोन का देख सकते हैं सर्कल है, एंड जो टॉप मोस्ट पार्ट होता है, जो कर्व्ड पार्ट होता है, वो ट्रायंगल का जो ऊपर का हिस्सा है वो उसी की तरह रहता है, लेकिन जो वो डिफरेंस है ट्रायंगल शेप से वो ये हो जाता है कि वो पार्ट कर्व्ड रहता है। यानी कि जैसा आप यहाँ पर डायग्राम में देख सकते हैं, थ्री डायमेंशनल फिगर में जब हम लोग जाएंगे उसको, जिस तरह हमने सिलेंडर चैप्टर में देखा था कि वो पूरा एक गोल होता है जैसे बॉटल होता है, कुछ उसी तरह का कोन ऊपर तक बन जाता है। तो क्योंकि ये इस तरह का शेप में आ जाता है, यानी कि सिर्फ टू डी व्यू से हम लोग नहीं, इसको तीन अलग-अलग नज़रिए से हम लोग देख सकते हैं, that is X Y and Z axis. तो that's why ये शेप जो होता है थ्री डायमेंशनल फिगर में हम लोग स्टडी करते हैं। नाउ यहाँ पर हम लोग बाकी जैसे हम लोग ने क्यूब देखा, क्यूबॉइड देखा, सिलेंडर देखा, आ, उन सारे sums में जितना भी आप लोग पिछले video अगर देखते आ रहे होंगे तो वहाँ पर हमने स्टडी किया था उनका volume कैलकुलेट करना, Surface Area कैलकुलेट करना, कितना वो कवर करती है। सिमिलरली यहाँ कोन का भी आ, हम देख सकते हैं कि volume होगा उसका, Surface Area होगा, टोटल कर्व्ड Surface Area जो होगा उसका, ये सब होगा। तो यही चीज़ हम लोग यहाँ पर इस exercise में जो कोन स्टार्ट करने वाले हैं यहाँ स्टडी करने वाले हैं। तो सबसे पहले आ जाते हैं इसके formulas में। <clears throat> यहाँ मैं बोर्ड में एक और इमेज ड्रॉ कर देता हूँ कोन का। नाउ सबसे पहला जो formula देखेंगे हम लोग वो होगा इसका कर्व्ड Surface Area. जो कर्व्ड Surface Area होता है दैट उसका formula होता है पाई आर एल। Now pi again जो वैल्यू हो जाएगा that will be twenty two by seven, unless कुछ और figure बताया रहे, जैसे 3.14 बता दिया जाता है। R will be the radius. Now ये रेडियस कहाँ से हम लोगों को मिलेगा? ये जो बेस होता है कोन का, जो सर्कल शेप में मैंने कहा, उसका सेंटर से लेके एक किसी भी एज तक का डिस्टेंस को रेडियस वो बन जाएगा। एल क्या होता है? L means slant height. Slant height यहाँ पर हम लोग इस शेप में इसलिए यूज़ कर रहे हैं क्योंकि जो कोन का जो हम लोग देखेंगे बेसिक स्ट्रक्चर होता है तो उसका एक होता है सेंट्रल हाइट, जिसको हम लोग नॉर्मल हाइट कह के बुलाएंगे एच, एंड जो साइड वाला लाइन है यहाँ देख सकते हैं इसका आउटर एज जो कर्व्ड पार्ट का एक हिस्सा बन जाता है, that is actually L, यानी कि स्लांट हाइट। तो ये स्लांट हाइट कैसे मिलेगा हम लोग को? स्लांट हाइट निकालने का formula ये हम लोग पाइथागोरस थ्योरम से उठा सकते हैं, क्योंकि ये जो पार्ट आप देख सकते हैं ये डॉटेड लाइन वाला height, the radius and the slant height, ये एक राइट एंगल ट्राइंगल के शेप में बन जाता है। तो हम लोग अगर ये पार्ट कैलकुलेट करने मांग रहे हैं that is L, which is actually अगर हम लोग राइट एंगल ट्राइंगल के नज़रिए से देखें तो ये बन जाता है हाइपोटेन्यूज। और इसको निकालने का formula क्या होता है? Root under base square plus the perpendicular square, which over here is h square plus r square, that is height square plus, uh, the radius square, that becomes the L. तो इस तरह करके हम लोग यहाँ पर L calculate कर लेंगे। अगर क्वेश्चन में दे दिया जाए तो then no problem, वहाँ से हम लोग यूज़ कर सकते हैं। बट अगर बहुत सारे सम में हमें मिलेगा कि L calculate करने को दिया जाएगा तो L कैसे कैलकुलेट करना है उसे हम लोग बिल्कुल पाइथागोरस थ्योरम से डिराइव करके h square plus r square का रूट। नाउ ये तो हो गया curved Surface Area. What about total Surface Area? Ji total Surface Area हो जाएगा इसका curved Surface Area C S A plus the base area जो बेस एरिया होता है वो कर्व्ड Surface Area में इंक्लूडेड नहीं रहता है, यानी कि ये सी एस ए में तब क्या रहता है, ये जो ऊपर का जो कर्व्ड पार्ट है इसका एरिया सिर्फ, यानी कैप अगर हम लोग लेते हैं तो कैप का सिर्फ ऊपर का जो हिस्सा होता है वो कर्व्ड वाला पार्ट जो घुमाव में होता है उसका सिर्फ एरिया को कर्व्ड Surface Area में हम लोग कैलकुलेट करते हैं। टी एस ए करने के लिए हमें ये बेस का जो शेडेड पार्ट मैंने यहाँ बना दिया उसको ऐड करना पड़ेगा। That means pi R L plus pi R square, that is the area of the circle. तो कॉमन ले लेंगे अगर पाई आर तो बचेगा हमारे पास L plus R, which is the formula of T S A. कहीं पर आर प्लस एल भी लिखा जा सकता है इसे, तो कंफ्यूज मत होइएगा उस वहाँ पर। नाउ ये तो हो गया C S A T S A, बच गया Volume. Volume का formula हो जाता है one by three pi R square H. This is, uh, formula for the volume of the cone. So इसको कॉपी कर लीजिएगा एंड बाकी सारे जो formulas है उसी की तरह इसको भी याद करना है और इसका यूज़ हम लोग अब देखेंगे आगे के कुछ sums में। तो please note it down, then we will move to the sums. तो sums में जाते हुए फर्स्ट क्वेश्चन आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, as it says that find the volume, curved surface area and the total surface area of a cone having the base radius 35 centimeter and height 84 centimeter. So यहाँ हमें तीनों चीज़ कैलकुलेट करना है, यानी कि तीनों formulas का यूज़ हम लोग यहाँ पर बेसिक टाइप का एक सम है यहाँ पर हम लोग देख लेंगे, जहाँ पर कोन का हमें रेडियस और हाइट बना दिया गया है। फॉर अंडरस्टैंडिंग एक रफ डायग्राम ज़रूर से कॉपी के साइड में ड्रॉ कर लीजिएगा, ये आपको और भी अच्छी बेटर अंडरस्टैंडिंग प्रोवाइड करेगी। तो रेडियस ये वाला हिस्सा हो जा रहा है which has been given 35 centimeter. This is the height which is 84 centimeter. तो पहला चीज जो हमें यहाँ कैलकुलेट करना है that is volume. तो one by three pi r square h, one by three into twenty two upon seven into radius 35 into height 84, 328, तो इसे मल्टीप्लाई कर लेंगे। So it is coming to 107800 centimeter cube.
नेक्स्ट थिंग जो अब हम यहाँ पर कैलकुलेट करना है that is C S A which is pi R L. इससे पहले हम लोग सी एस ए को कुछ भी करें, हम लोग को एल कैलकुलेशन करना है, विदाउट उसका सी एस ए हम लोग एक स्टेप भी आगे नहीं बढ़ सकते। तो L will be root under height square plus R square. Height है 84, उसका स्क्वायर प्लस 35 उसका स्क्वायर। सो इट इज उस अकॉर्डिंगली ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा 8281, इसका रूट निकालेंगे, सो इट इज़ 91 सेंटीमीटर। सो यहाँ तक हमें एल मिल गया। Now the C S A part यहाँ करते हैं, C S A twenty two upon seven into thirty five into ninety one, five times, and it will come to, it will come to one double zero one zero centimeter square. So यहाँ तक तो बस सिंपल वैल्यू पुट करना है एंड आई होप एल की कैलकुलेशन आपको समझ में आया हो। Now comes to the T S A part, pi R L, और जैसा कि हमने formula लिखा था pi R R plus L, तो twenty two upon seven into thirty five and here thirty five plus ninety one, ये हो जाएगा फाइव एंड ब्रैकेट में one twenty six into one zero one one zero, so it will come to one three eight six zero centimeter square. So these are the three calculation for volume, CSA and TSA. इस पार्ट को डिवाइड करते हैं, copy this, then we'll move to the next sum. And now the second sum. As it says, the find the volume, curved surface area and the total surface area of a cone whose height and slant height are 6 centimeter and 10 centimeter respectively. So इस समय यहाँ पर हमें, अ, स्लांट हाइट और सिर्फ, अ, हाइट दे दिया गया है एंड बाकी सारी वैल्यूज़ को हमें कैलकुलेट करना है।
सो, जैसा कि हमें यहाँ पर देख सकते हैं क्वेश्चन में कहीं भी रेडियस के बारे में कुछ नहीं बोला गया है। एंड विदाउट रेडियस अगर हम लोग कर्व्ड Surface Area या टोटल सरफेस या Volume तीनों में से कोई भी एक कैलकुलेट करने के लिए आगे बढ़े तो विदाउट रेडियस उनके formula में हम देख सकते हैं रेडियस ना रहे तो फिर हम लोग नहीं कैलकुलेट कर सकते हैं। तो रेडियस सबसे पहले हमारा काम रहेगा इस सब में कैलकुलेट करने के लिए। एंड जिस तरह हमें यहाँ पर स्लांट हाइट बता दी गई है तो we will try to use the formula जिससे हम लोग स्लांट हाइट कैलकुलेट करते हैं, उसी को यूज़ करके हम लोग यहाँ पर रेडियस निकालेंगे। नाउ uh, उससे पहले डायग्राम को यहाँ पर ध्यान से समझेंगे। किसी भी सम को इस chapter का करने से पहले एक रफ डायग्राम ज़रूर से साइड में बना लें। तो यहाँ पर स्लांट हाइट यानी कि ये वाला पार्ट हमें दे दिया गया है, that is 10 centimetre and actual height is 6 centimetre. Yes, तो उस हिसाब से अगर हम यहाँ देखें तो ये राइट एंगल ट्रायंगल का ये हिस्सा 10 है और ये हिस्सा 6 है और हमें रेडियस यानी कि यहाँ का जो बेस है उसे निकालना है। तो जो formula होता है for calculating the base according to the Pythagoras theorem, that is L H hypotenuse का square minus perpendicular square, which here becomes L square minus height square. उसे यूज करके हम लोग हाइट निकालेंगे। So first part calculation of sorry radius, that becomes r equals to root under L square minus h square. L है हमारे पास 10, उसका स्क्वायर माइनस 6 स्क्वायर, तो radius over here becomes root under 100 minus 36 which comes to 64। तो रेडियस हो जाएगा प्लस माइनस 8 सेंटीमीटर। सो हमें जैसे ही रेडियस मिल जाता है फिर हम लोग कैलकुलेशन के लिए आगे बढ़ेंगे। एंड सबसे फर्स्ट थिंग जो यहाँ पर निकालने के लिए हमें बोला गया है that is the volume. तो Volume कैलकुलेट करेंगे by the formula 1 by 3 pi r square h. So 1 upon 3 into 22 upon 7 into radius, uh, just हमने निकाला 8 into 8 और हाइट है हमारे पास में 6। तो यहाँ कुछ भी तो कैंसिल नहीं होगा तो ऐसे मल्टीप्लाई कर देंगे and it will come to, it will come to eight double four eight by twenty one.
सेंटीमीटर क्यूब में लिखेंगे। सो इसको डिवाइड करेंगे तो ये बन जाएगा 401.92 सेंटीमीटर क्यूब। इसे डिवाइड करके आप चेक कर लीजिएगा। इसके बाद Volume जैसे कैलकुलेट हो जाता है हमारा, तब हम सी एस ए जो सेकेंड थिंग पूछा गया है उसमें आगे बढ़ेंगे, पाई आर एल, तो 22 upon seven into radius which is 8 into slant height 10, यहाँ भी मल्टीप्लाई कर लेंगे, so it becomes which is 251.2 centimeter square. And finally the TSA pi r, r plus L 22 upon 7 into radius 8 and 8 plus 10, तो 176 by 7 multiply by 18, it will come to, it will come to 3.68 upon 7, which is 452.16 centimeter square. Values, uh, यही आएगा ऑलमोस्ट, एंड पॉइंट, uh, में है तो एक दो ऊपर नीचे हो सकता है। So if you find it, uh, varying very much तो आप इसे क्वेश्चन कर सकते हैं कमेंट सेक्शन पे। वैसे ये वेरी नहीं करेगा, हमने चेक कर लिया है। एंड इफ़ यू फाइंड, uh, आपको अगर ये सब समझ में आया हो तो प्लीज़ कॉपी इट। और अगर आपको कोई और गलती मिलती है या फिर आपको लगता है कोई और सम, अ, भी हमें डालना चाहिए इस चैप्टर से, इस चैप्टर या सिलेंडर चैप्टर जो हमने पहले किया, सिलेंडर टॉपिक जो हमने किया छूट गया है, तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन पे हमें बोलिएगा। एंड आज का video को हम लोग यहीं ख़त्म करेंगे, ये दो सम और इंट्रोडक्शन के साथ में। और आने वाले वीडियोस में हम लोग इसी तरीके के और डिटेल में बहुत सारे सम्स हम लोग देखेंगे। जैसे जैसे चैप्टर आगे बढ़ेगा और भी नए नए टाइप के सम्स को हम लोग शो करेंगे। And if you find this video useful and interesting, please do like the video and please subscribe to our channel. Thank you.